Hello friends, welcome to the desk. आज की हमारी स्टोरी है डू इल हैव इल, बुरा करोगे तो बुरा ही मिलेगा। तो चलिए हम स्टोरी शुरू करते हैं। वंस एक बार there lived a jackal, jackal यानी शियार होता है, इन अ फॉरेस्ट, फॉरेस्ट यानी जंगल होता है। एक बार एक जंगल में एक सियार रहता था। Roaming about in search of food, roaming यानी घूमना होता है। Roaming about in search of food, खाने की तलाश में घूम रहा था। He came to a stream, came मतलब आना होता है, यह कम का सेकेंड फॉर्म है केम। स्ट्रीम मतलब धारा होता है, पानी की धारा। He came to a stream, वह धारा के पास आया। At the edge of the forest, edge मतलब किनारा होता है, वह जंगल के किनारे के पानी की धारा के पास आया। On the other side of the stream, on the other side दूसरी तरफ, ऑफ द स्ट्रीम धारा की दूसरी तरफ, वॉज अ विलेज एक गांव था। It had green fields around it, it had green fields, इसके चारों तरफ क्या थे? ग्रीन फील्ड्स मतलब हरे हरे खेत थे, हरे भरे खेत थे। द जैकल वॉज श्योर, सियार जो था वह पक्का था, दैट कि ही वुड फाइंड समथिंग, वह कुछ ढूंढ लेगा, टू ईट खाने के लिए कुछ ना कुछ ढूंढ लेगा। ईट मतलब खाना होता है, नियर द विलेज गांव के पास में। जैकल ने क्या सोचा? वह बहुत ही श्योर था, वह बहुत ही बहुत ही पक्का था कि वह गांव के पास में खाने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर खोज लेगा, ज़रूर ढूंढ लेगा। बट लेकिन he did not know, he know मतलब जानना होता है यहाँ पर, ही डिड नॉट नो वह नहीं जानता था, how to cross the river, cross मतलब पार करना होता है, रिवर यानी नदी होती है, वह नहीं जानता था कि नदी को कैसे पार करना है। सडनली अचानक से, ही सॉ अ कैमल, सॉ मतलब देखना होता है, यह सी का सेकेंड फॉर्म है सॉ, कैमल यानी ऊँट होता है, ऊँट को हम इंग्लिश में कैमल कहते हैं। ही सॉ अ कैमल, उसने एक ऊँट को देखा, ग्रेजिंग ग्रीन ग्रास, ग्रेजिंग यानी खाना होता है, घास चरना होता है, उसको हम इंग्लिश में ग्रेजिंग कहते हैं। वह ग्रीन ग्रास मतलब हरी घास को खा रहा था, एट सम डिस्टेंस कुछ ही दूरी पर। सो, इसलिए the jackal approached the camel, approached मतलब बुलाना, सियार ने ऊँट को बुलाया एंड सेड और उससे कहा, हेलो मिस्टर कैमल, श्रीमान ऊँट, हाउ आर यू, कैसे हैं आप।
Fine, how do you do, replied the camel. ऊँट ने जवाब दिया, फाइन, मैं ठीक हूँ। How do you do, तुम कैसे हो? The jackal said, सियार ने कहा, इफ अगर, you carry me, carry मतलब ले जाना होता है, तुम मुझे ले जाते हो, ऑन your back तुम्हारे पीठ पर, to the other side of the river, नदी के दूसरे पार, दूसरी ओर अगर मुझे तुम ले जाते हो, वी शैल एंजॉय, एंजॉय यानी आनंद लेना होता है, वी शैल एंजॉय हम आनंद ले सकते हैं, मेज कॉप्स मतलब, मेज कॉप्स का मतलब होता है मकई के भुट्टे का हम आनंद ले सकते हैं, फ्रॉम अ फील्ड खेत से, दैट इज़ अनगार्डेड मतलब जहाँ पर कोई, कोई गार्ड नहीं खड़ा है, जहाँ पर कोई नहीं है। द कैमल अग्रीड, अग्रीड मतलब सहमत होता है, सहमत होना। ऊँट जो है वह सहमत हुआ। एंड बोथ ऑफ देम दोनों, क्रॉस्ड द रिवर, दोनों ने क्रॉस्ड मतलब पार करना होता है, नदी को पार किया। सुन जल्द ही, they began enjoying maize cobs, उन दोनों ने मकई के भुट्टे का आनंद लेना शुरू कर दिया। बीइंग अ स्मॉल एनिमल, छोटा एनिमल होने की वजह से, the jackal had his fill in a short time. The jackal had his fill, jackal मतलब सियार ने अपना भर पेट खा लिया था, इन अ शॉर्ट टाइम बहुत ही कम समय में अपना पेट भर लिया। बट लेकिन the camel was yet to eat, but लेकिन the camel was yet to eat, ऊँट अभी भी खाने के लिए बाकी था क्योंकि वह बड़ा था। अ लॉट मोर और भी ज़्यादा खाने के लिए बाकी था ऊँट का। टू सेटिस्फाई हिज हंगर, अपनी, um, यस सेटिस्फाई मतलब संतुष्ट होता है, हंगर मतलब भूख को, अपनी भूख को संतुष्ट करने के लिए अभी भी बाकी था। Caring little for the camel, caring मतलब थोड़ी सी परवाह करके, ऊँट के लिए थोड़ी सी परवाह करके, the jackal began to howl loudly. The jackal began to howl loudly. Howl loudly मतलब जोर से चिल्लाना, जैसे कि सियार चिल्लाता है, आप सभी को पता ही होगा कैसे चिल्लाता है। जैकल ने, सियार ने अपना हाउल चिल्लाना शुरू किया जोर जोर से। द कैमल आस्क्ड हिम, आस्क्ड मतलब पूछना होता है। ऊँट ने उससे पूछा why he was doing so, वह ऐसा क्यों कर रहा था। द जैकल रिप्लाइड, सियार ने जवाब दिया, it is my habit, habit यानी आदत होता है, यह मेरी आदत है, to howl after a meal, howl करना मेरी आदत है खाने के बाद। हियरिंग द जैकल्स हाउल, सियार के आवाज़, सियार की आवाज़, चिल्लाने की आवाज़ सुन के, the owner of the maize field, मकई के, मकई के खेत का जो ऑनर मतलब मालिक था, वह आ गया। केम विथ हिज मैन, वह अपने आदमियों के साथ आया। Jackal being smaller in size, jackal सियार मतलब जो था वह छोटा था साइज में। स्लिप्ड इन द बुशेज, वह स्लिप्ड मतलब फिसलना होता है, बुशेज मतलब झाड़ी, वह झाड़ी में फिसल गया। The owner and his man, मालिक और उसके आदमियों ने स्पॉटेड द बिग कैमल, उन्होंने ऊँट को, बड़े से ऊँट को पकड़ लिया। स्पॉटेड मतलब पकड़ लिया। And gave him a sound beating, और उसे खूब मारा लाठियों से। The camel had to rush into the river, ऊँट को पानी के अंदर भागना था। To save himself from the farmers, अपने आप को बचाने के लिए, किसानों से अपने आप को बचाने के लिए ऊँट को पानी के अंदर भागना था। नाउ द जैकल सेड, अभी, नाउ अभी, द जैकल सेड, सियार ने कहा, टू द कैमल, ऊँट से कहा, why are you returning alone, returning मतलब वापस जाना होता है, तुम अकेले वापस क्यों जा रहे हो। Carry me also on your back, मुझे भी अपनी पीठ पर ले जाओ, सियार ने कहा ऊँट से। The camel had already thought, already thought मतलब उसने पहले से ही सोच लिया था, ऊँट ने पहले से ही सोच लिया था of taking his revenge, revenge मतलब बदला लेना होता है, ऊँट ने पहले से ही सोच लिया था कि वह बदला लेगा सियार से। सो, इसलिए ही agreed to carry the jackal, वह इसीलिए सहमत हो गया सियार को अपने साथ ले जाने के लिए। रीचिंग मिड स्ट्रीम, धारा के बीच पहुंचते ही the camel splashed down in the deep water again and again. The camel ऊंट पानी के अंदर पानी की गहराई में बार बार डूब रहा था, बार बार नीचे चला जा रहा था। एज अ रिजल्ट, फलस्वरूप, the jackal was drowned away. Drowned away मतलब डूब जाना होता है। परिणाम स्वरूप the jackal was drowned away, सियार पानी के अंदर डूब गया।
So moral of the story है, as you sow so shall you reap. जैसा आप बोएंगे वैसा ही आपको मिलेगा, जैसा बोएंगे वैसा ही काटोगे। इसका मतलब ये भी होता है as you sow so shall you reap, जैसा करोगे वैसा ही पाओगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.